हेलो नमस्कार, मेरा नाम है अविनाश और आप सभी का हमारे चैनल पे दोस्तों स्वागत है। विराट कोहली ने पिछले मुकाबले में भारत के लिए खेलते हुए वेस्टइंडीज के खिलाफ उन्होंने छिहत्तर रनों की पारी खेली। विराट कोहली के शतक ना पूरा होने पे कई पाकिस्तानी फैंस जो है खुश हुए और पाकिस्तान में रह रहे कोहली फैंस काफी ज्यादा दुख हुए थे। रात में उन्हें उल्टियां आने लगी थी, खून की उल्टियां उन्होंने की थी कि उनके अब्बू जो है यानी विराट कोहली शतक नहीं पूरा कर सके, चाहे जैसे भी हो। विराट कोहली ने एक सौ बयासी गेंदों का सामना किया, पांच चौके लगाए और हर चौके के बाद विराट कोहली जो है वो जश्न मनाते हुए नजर आए। काफी ज्यादा स्ट्रगल कर रहे थे उस पिच पर जहां पे रन बनाना बड़ा आसान सा था, पिच में कुछ ज्यादा डीमंस थे नहीं, लेकिन विराट कोहली जो है छिहत्तर रन की पारी खेलकर आउट हुए। एकदम राहुल द्रविड़ की तरह जो है विराट कोहली बल्लेबाजी करते हुए नजर आए थे। वैसे मैच के दृष्टिकोण से देखा जाए तो इस मैच में विराट कोहली ने प्रॉपर टेस्ट इनिंग्स खेली थी, लेकिन आजकल कुछ इंटेंट मर्चेंट पैदा हो गए हैं दो हज़ार उन्नीस के बाद से, जो लगातार कोरोना में जो पैदा हुए बच्चे हैं वो लगातार इंटेंट पे बात करते हैं, खास करके कोहली सन्स। कोहली सन्स इसलिए क्योंकि जब Babar Azam बल्लेबाजी कर रहे होते, चाहे वो टेस्ट हो, वनडे हो और टी ट्वेंटी हो, तो तुरंत इनके भीतर का जो है इंटेंट मर्चेंट जग जाता है और Babar Azam पर सवाल खड़े करने लगते हैं कि देखो Babar Azam जो है बैज़बॉल की तरह नहीं खेल रहा, ये कभी भी जोर से बल्लेबाजी नहीं कर सकता, तेज बल्लेबाजी नहीं कर सकता। ये जानते हुए भी कि कई दफा ऐसा होता है टेस्ट मैच में कि आपको अपने विपरीत खेलना पड़ता है, परिस्थितियों के अकॉर्डिंग खेलना पड़ता है। विराट कोहली का स्ट्राइक रेट जो है इस मुकाबले में इकतालीस का रहा, एक सौ बयासी गेंदों का सामना किया, छिहत्तर रनों की पारी खेली उन्होंने। लेकिन अगर इसी जगह पे Babar Azam ने एक सौ बयासी गेंदों पर छिहत्तर रन की पारी खेल दिए होते तो पाकिस्तान में बैठे कुछ टट्टी शहाफी जो है वो तुरंत अपने ट्विटर हैंडल पर हगना शुरू कर देते। हगना इसलिए शुरू कर देते और बोलते कि भाई Babar Azam जो है इतना स्लो क्यों खेल रहा है, Babar Azam की वजह से ही ऐसा हुआ है, Babar Azam की वजह से ही ऐसा हुआ है। मुझे तो ऐसा लगता है कि Babar Azam जो है इन सारे शहाफियों के बाजियों को जो है एकदम से टाइम नहीं देते, इसी वजह से जो है ये लोग अपना एजेंडा लेके शुरू हो जाते हैं। मैं ये नहीं कहता कि विराट कोहली काफी ज्यादा स्लो खेले, मैच के अकॉर्डिंग उन्होंने खेला, स्टैट पैडिंग भी किया, जहां पे यशस्वी जायसवाल और रोहित शर्मा ने शतक बना दिए हो और प्रेशर हटा दिया हो पहली ओपनिंग पार्टनरशिप का, तो आपको खोलकर खेलना चाहिए था। लेकिन विराट कोहली लगे शतक पूरा करने में, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया और वो छिहत्तर रन बनाकर आउट हो गए। मैं वही सोच रहा था किसी जगह पे अगर Babar Azam खेल रहे होते तो फिर क्या नजारा होता और ट्विटर पर क्या बाबर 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 करके जो है उन्हें क्या क्या नहीं कहा जाता। एक्चुअली में दिक्कत यह है ना कि विराट कोहली करे तो सही, Babar Azam करे तो गलत, लेकिन हकीकत यह है कि इंडिया और पाकिस्तान की बैटिंग लाइनअप में जमीन आसमान का फर्क हो जाता है। जब आप बात करते हैं टेस्ट टीम की, टेस्ट में हम लोग लगातार जीतते आ रहे हैं, चाहे कोई भी बल्लेबाज रन बना दे, शतक बना दे, बाकी के गेंदबाज हमारे काम तमाम कर देते हैं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं है। पाकिस्तान में अगर Babar Azam जल्दी आउट हो जाए तो कोई भी ऐसा बल्लेबाज नजर नहीं आता जो अपनी टीम की उम्मीदों पर खड़े उतरे। इसी वजह से कई दफा Babar Azam को परिस्थितियों के अकॉर्डिंग खेलना पड़ता है, क्योंकि उन्हें पता है कि बाद बाकी के जो भेड़ बकरे हैं उनसे रन बनना है ही नहीं। और ऐसे में पूरी की पूरी जिम्मेदारी जो है और हार का ठीकरा Babar Azam पर फोड़ दिया जाता है। Babar Azam को देखकर मुझे सचिन पाजी याद आते हैं। जब सचिन पाजी बल्लेबाजी किया करते थे, जब उन्हें कप्तानी दी गई थी और तभी टीम का पूरा बेड़ा गर्क हो रखा था, सिर्फ सचिन के अलावा कोई और बल्लेबाज रन नहीं बनाता था। पाकिस्तान इस समय इसी ट्रांजिशन फेज से गुजर रहा है और Babar Azam जैसे बल्लेबाज भी है, कुछ सहाफियों को फूटी आंख नहीं सुहाते। खैर, इनका कुछ किया नहीं जा सकता है। बहरहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आप हमारी बातों से सहमत हैं, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।